नमस्कार सभी को, मैं Sudha Goswami एक बार पुनः अपने चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं एक स्वरचित कविता लेके आई हूँ बहुत छोटे बच्चों के लिए। जब कक्षा एक में हमारे विद्यालय में बच्चा आता है तो वो डरा सहमा होता है। शायद आप भी याद करिए आपके विद्यालय का पहला दिन कितने नर्वस थे हम और लग रहा था कैसा माहौल है। तो उस दिन को हम कैसे बच्चे के लिए यादगार बना सकते हैं और कैसे एक परिचय के प्रश्नों को कविता के माध्यम से हम उससे पूछ सकते हैं, उसी को मैंने ढालने का प्रयास किया है। तो बच्चा अगर विद्यालय आता है तो हम उससे एक कविता के माध्यम से कैसे पूछ सकते हैं? प्यारे बच्चे अपना नाम बताओ, प्यारे बच्चे अपना नाम बताओ, क्या खाते हो पकवान बताओ। प्यारे बच्चे अपना नाम बताओ, क्या खाते हो पकवान बताओ। सबसे प्यारा दोस्त कौन है उसका भी तुम नाम बताओ। सबसे प्यारा दोस्त कौन है उसका भी तुम नाम बताओ। घर में कौन कौन है तुम्हारे? हाँ भाई, घर में कौन कौन है तुम्हारे उसका भी तुम नाम बताओ। खेल कौन सा भाता तुमको, खेल कौन सा भाता तुमको, उस खेल का नाम बताओ। हाँ, खेल कौन सा भाता तुमको, उस खेल का नाम बताओ। खाना कौन खिलाता तुमको? हाँ भाई, घर में कौन खाना खिलाता है? रोज सुबह कौन जगाता? फल कौन सा खाते हो तुम? चलो बताओ, फल कौन सा खाते हो तुम? कौन सी सब्जी तुमको भाती? फल कौन सा खाते हो तुम? कौन सी सब्जी तुमको भाती? जल्दी बताओ, कौन सा फल खाते हो तुम? कौन सी सब्जी तुमको भाती? कैसे तुम आए स्कूल? अब किसके द्वारा तुम स्कूल आए हो? कैसे तुम आए स्कूल? कौन तुम्हें ले आया है? अब ये प्यारा सा स्कूल। कैसे तुम आए स्कूल? कौन तुम्हें ले आया है? कौन प्यार करता है तुमको? कौन खिलौने लाता है? कौन प्यार करता है तुमको? कौन खिलौने लाता है? तो इस छोटी सी प्यारी सी कविता के माध्यम से हम बच्चों से उनका परिचय पहले दिन, उनके विद्यालय के पहले दिन एक छोटी सी कविता गतिविधि के रूप में करा करके हम उनका पूरा परिचय उनसे निकलवा सकते हैं। तो कविता कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। आप सबका दिन शुभ हो। नमस्कार।